गॉल Blake Ston last các bạn का इलाज बिना सर्जरी, बिना चीरे, बिना ओपरेशन के संभब है यह नहीं है और क्या सिर्फ दवाईयों से ही गॉल बलेडरी स्टोन को निकाला जा सकता है तो दोस्तो ये जानने के लिए लिए समझने के लिए आपको मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक बना रहना पड़ेगा वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों हम समझते हैं कि actual में गॉल बेडर क्या होता है और गॉल बेडर स्टोन बनते क्यों है कहां से आ जाते हैं ये पत्थर गॉल बेडर के अंदर गॉल बेडर जो है एक छोटा सा एक थैली नुमा इस्ट्रक्चर होता है जो राइट साइड में यहाँ पर लिवर के नीचे लगा रहता है लिवर के साथ लिवर से कुछ जूसे बनते हैं जो इस थैली के नदर इखटे होते हैं तो यह एक reservoir के तोर पर काम करता है बाइल जूस को एकटा करने के लिए और जब भी हम कुछ चिकना भोजन करते हैं को फैटी भोजन करते हैं तो ब्रेन को एक मैसेज जाता है कि अब चिकना भोजन आने वाला है आथ में उस समय जो यह गॉल बेडर हो शिरिंग होता है और वहां से बाइल जूस निकलके छोटी पीट के तरफ चला जाता है और यह फैटी भूजन को पचाने में सहायक होता है कि बात करते कि पत्थर आ कहां से जाती है तो जो बाइल जूस है कोडल्बेडर के लिए लगता कि वहां पे तो हमेशा व्य पड़ ज्यूस पड़ा है उस भीग जूस में नीची की ढां दिपॉजिट शुरू से अ Emersonorte फ़ेट के नाम से अक्सर में करीकेडी मत स्थी तरह की stone होती है, उनको pigmet stone कहते हैं, तो bile juice के अंदर bilrubin होता है, अगर उसकी मातरा जादा हो जाए या जो bile juice है, वो बहुत जादा concentrated हो जाए, तो उसके कारण जो bilrubin है यह जो pigments है, वो deposits होना शुरू हो जाते हैं और यह पत्थर की शकल इख्तियार कर लेते हैं तो दीरे-दीरे जब यह डिपोजिट्स बहुत जादा इखटे होते हैं तो फिर यह बड़ा पत्थर बना लेते हैं ऐसी जो पत्थर हैं वो करीब 20% मरीजों में पाये जाते हैं जिनकों pigment stone के नाम से जानते हैं मगर यही मरीज जो हैं जो asymptomatic मरीज हैं वो कभी किसी समय पे जाके asymptomatic मरीजों में convert हो जाते हैं यानि कि उनने लक्षण आ जाते हैं पर यह लक्षण आते क्यों हैं कब आते हैं कैसे आते हैं तो अक्चली होता है क्या है कि जैसे जैसी stone का size बढ़ता जाता है यह जो bile juice है उसका रास्ता रोकने लगता है तो जो bile juice गॉल बेडर से निकलके small intestine की तरफ जाना था अगर उसकी मात्रा कम होने लगती है तो stomach में जैसी fatty content जाते हैं तो उसका digestion ठीक से नहीं होता जिब digestion ठीक माने शुरू हो जाता है और दीरे दीरे जैसे जैसे stone का size और बढ़ा होता है तो यह रास्तिक रिकावट और बढ़ने लगती है तो जो bile juice जितनी मात्रा में आगे जाना चाहिए था वो आगे नहीं जा पाता और यह गॉल ब्लेडर के अंदर जादा होता है तो यह पीछे क करते हैं गॉल ब्लेडर की वॉल को वहां पर inflammation या सुझें शुरू कर देता है ऐसे में और भी symptoms होने लगते और अगर वहां पर infection हो जाए तो इंफ्लमेशन और ज्यादा बढ़ जाता है ऐसी condition में मरीज को severe intense pain होता है जिसको बरदाश्ट करना उसके लिए मुश्किल होता है वॉमिटिंग शुरू हो जाती है और यह जो दर्द है वो राइट थाइप के उपरी इस्से में यहां पर होता है और यह पीछी की तरब भी जा सकता है और राइट शॉल्टर पर भी आता है दर्द और उसके अलावा जो है मरीज उतना बेचैन होता है कि उसको फटाफट ट्रिटमेंट लेनी की जरूत होती है यानि कि बिना इंजेक्शन लिए उसको और आम नहीं पड़ता और अल्टिमेटली यह बडिकल इमर्जिंसी के तोर पर देखा जाता है इन सारे अक्यूट कॉलिस्टाइटिस के लक्ष क्याती सिम्टम्स होते हैं हलके आते हैं चले जाते हैं फिर कभी सिम्टम्स आगे महीने में 6 महीने में और आपने कुछ दवाई खाली हो ठीक होगे मगर वह स्टोन होती स्टोन का साइज भी बढ़ता रहता है और यही आगे जाके कभी-कभी अगर समय पे इलाज ना किया जाए यह क्यों और सूजण है और अंदर हो था एक नाम से जानते है जानते हैं अगर क्रोणिफ क्वे स्टॉंटम्स का भी समय पर वहां पे बीइंफेक्शन सकता है जिसको और या इंफेक्षण की तरफ भी जाने लगता है जिसको पैंगरेटाटिस कहते हैं और यह लाइफ थरेटनिंग सुचूइशन है उसके लाबा खून के अंदर ही पूरे इंफेक्शन हो जाए जिसको हम सैप्सिस कहते हैं यह बड़ गॉल ब्लेडर के कैंसर में भी कनवर्ट हो जाती है और जो लीवर के नजदीक होता है तो जिसके विए से लीवर में भी कैंसर हो सकता है और ये फिर बहुत खतारनाक कंडिशन हो जाती है तो सवाल ही आता है कि क्या गॉल ब्लेडर स्टोन को बिना सर्जरी के बिना ओपरेशन के बिना चीरे के सिर्फ दवाईयों से भी निकाला जा सकता है बहुत से लोग इस बात का दावा भी करते हैं और मैं भी इस बात से किसी हद तक इतफाक रखता हूँ कि हां कुछ ऐसी दवाईयां हैं जिनसे गॉल ब्लेडर स्टोन को निकालने में मदद मिल सकती है मगर उसका सक्सेस रेट बहुत ही कम है या ना के बराबर है बहुत सारे ऐसे मरीज जो कोशिश करते हैं कि चलो सर्जरी से कोई रास्ता मिला है आमें बचने का तो चलो दवाईयों पर चलते हैं और यजब खाना शुरू करते है तो एक दिन में दो दिन में कोई असर नहीं डालती है आपको सालों साल ही दवाई खानी पढ़ती है तब जाके वो गॉल ब्रेडरी स्टोन पे कुछ अपना असर दिखाती है लेकिन अगर स्टोन का साइज बढ़ा है तो possibility ना के बराबर है या impossible है कि आप गॉल ब्रेडरी स्टोन को किसी दवाई से निकाल सकते हैं बिना सर्जरी क हाँ हम ऐसा जरूर करते हैं कि जैसे जैसे समय बीटता जाता है गॉल ब्रेडरी स्टोन का साइज बढ़ता रहता है और जो हमने उपर complications की बात की यह बढ़ने का खत्रा और बढ़ जाता है और जहां पर जो इलाज सिर्फ लेप्रोस्कोपिक सर्जरी यानि कि दूरबीन के जरीए एक operation से इस गॉल बेडर स्टोन को निकाला जा सकता था या गॉल बेडर को निकाला जा सकता है अब वो मुश्किल हो जाता है और उसके लिए हमें open surgery या बड़ी सर्जरी करनी पड़ती है क्यूंकि जैसे जैसे complications बढ़ते हैं जो गॉल ब्लेडर है एक तो उसके अपने surrounding organs से जिसको एदिजन्स के नाम से जानते हैं तो आप वो असानी से चुटता नहीं है तो उस condition में आपको बड़ी सर्जरी करनी पड़ती है जिसमें आपको चार से पांस दिन इस्पदाल में रहना पड़ता है दूर बिन की सर्जरी में आप 24 गंटे में घर आ जाते तो दोस्तो मैं यह कहूंगा कि हाँ इलाज जरूर है available दवाईयों के जरीए भी लेकिन उससे आप incident rate को कम कर सकते हैं पत्री को बनने से रोक सकते हैं उसकी प्रकिरिया को धिमा कर सकते हैं लेकिन खतम नहीं कर सकते हैं तो यह बात अपने मन में बिठा लें कि गॉल बेडर मान के अगर आप treatment की तरफ बढ़ते हैं तो यह नुकसान दे भी हो सकता है दोस्तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ श और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद